नमस्कार, TPV News में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कुलदीप। कार निर्माता कंपनी हुंडई को लेकर Social media पर बड़ा बवाल मच गया है। भारतीय यूजर्स ट्विटर पर बॉयकॉट हुंडई ट्रेंड कर रहे हैं। दरअसल कंपनी की तरफ से 5 फरवरी को कश्मीर एकता दिवस को लेकर एक पोस्ट किया गया, जिसके बाद भारतीय यूजर्स भड़क गए और हुंडई के इस पोस्ट पर गुस्सा जाहिर करने लगे और हुंडई कंपनी के बहिष्कार को लेकर ट्वीट करने लगे। क्या है पूरा मामला, जानते हैं विस्तार से। पाकिस्तान 5 फरवरी को कश्मीरी एकता दिवस मनाता है। इसी दिन को अपने अंदाज में मनाते हुए हुंडई कंपनी की पाकिस्तान यूनिट के Social media हैंडल से एक पोस्ट किया गया। इस पोस्ट में लिखा था, अपने कश्मीरी भाइयों के बलिदान को याद करें और उनके समर्थन में खड़े हो, क्योंकि वे आजादी के लिए लगातार लड़ रहे हैं। यही नहीं, हुंडई की सहयोगी कंपनी किया मोटर्स की तरफ से भी ऐसा ही ट्वीट हुआ, जिस पर देखते ही देखते भारतीय यूजर्स ने हुंडई को उसकी असलियत दिखाते हुए पाकिस्तान में उसकी हैसियत भी दिखा दी। यूजर्स ने कहा कि हुंडई कंपनी दुनिया के सबसे बड़े बाजार यानी कि भारत को समझने में भूल कर गई है। अब भारतीय उसे घुटने पर लाएंगे। हुंडई पाकिस्तान का पोस्ट डिलीट हो गया, लेकिन उसके स्क्रीनशॉट Social media पर वायरल हो गए। 1990 से पाकिस्तान में 5 फरवरी को कश्मीर एकजुटता दिवस मनाया जा रहा है। इसके तहत वो कश्मीर के मुद्दे को सबके सामने उठाना चाहता है। इसी का सपोर्ट हुंडई ने किया था। इसके बाद हुए बवाल के कारण उसे यह पोस्ट डिलीट करनी पड़ी। Auto company Hyundai motor India ने ट्विटर पर बॉयकॉट की ट्रेंड के बाद रविवार रात को सफाई पेश की। दक्षिण कोरियाई वाहन कंपनी की इंडियन सब्सिडियरी ने बयान जारी कर कहा कि वह भारतीय राष्ट्रवाद का सम्मान करती है। कंपनी ने भारत को हुंडई ब्रांड के लिए दक्षिण कोरिया के बाद दूसरा घर भी करार दिया। Bureau report, TPV news.